Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ रेज़र यूज्ड हेयर पर किस तरीके से आप सिंपल wax से वैक्सिंग कर सकते हैं। और देखिए कितनी हैवी ग्रोथ है मेरे क्लाइंट की, और यह फर्स्ट टाइम वैक्सिंग करवा रही है। इससे पहले यह रेज़र यूज़ करती थी और रेज़र यूज़ करने की वजह से इनके हेयर्स काफ़ी हार्ड हो चुके हैं और इनको काफ़ी स्वेटिंग आ रखी थी, तो इसलिए हमने सबसे पहले स्किन को क्लीन किया है। क्लीन करने के लिए मैंने सिंपल पानी का यूज़ किया है और वेट टिश्यू पेपर से अच्छे से क्लीन करने के बाद टावल ड्राई कर दिया है। गाइज़, आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपके क्लाइंट की स्किन में बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए वैक्सिंग करते टाइम। अब क्या है, समर का सीज़न स्टार्ट हो गया है, तो ऐसे में अगर आपके क्लाइंट की स्किन में मॉइस्चर होगा तो wax प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगी। गाइज़, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको मेरे चैनल पर वैक्सिंग से रिलेटेड लॉट्स ऑफ वीडियो मिल जाएंगी और पार्लर में जो भी काम होता है उन सब टॉपिक से रिलेटेड भी मैंने अपने चैनल पर वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो प्लीज़ मेरे चैनल पर विजिट करें। और गाइज़, अगर आपको मेरे चैनल की video useful, interesting and knowledgeful लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। स्किन को क्लीन करने के बाद मैंने यूज़ किया है telcom powder. गाइज, आपके पास जो भी पाउडर हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, इससे मॉइस्चर लेवल काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ जाता है। उसके बाद wax की एप्लीकेशन कर रहे हैं हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से, और wax मैंने यूज़ की है ला वेल्स की Allovera wax, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। wax की एप्लीकेशन करने के बाद आपने लगानी है waxing स्ट्रिप, वह भी आप हेयर डायरेक्शन के हिसाब से लगाएंगे और अच्छे से रब करेंगे ताकि सारे के सारे बाल जो हैं पट्टी की पकड़ में आ जाए। उसके बाद स्किन को होल्ड करते हुए आपने अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर देना है। देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके हेयर रिमूव हो गए हैं।
देखो कुछ हेयर रह जाते हैं।
वैक्सिंग करवाने के बहुत सारे बेनिफिट हैं। वैक्सिंग करवाने से हमारी स्किन के अनवांटेड हेयर्स तो रिमूव होते ही हैं, स्किन की टैनिंग बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाती है, स्किन के डेड सेल्स रिमूव हो जाते हैं और जो हेयर आते हैं काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ आते हैं और काफ़ी लेट आते हैं।
कितनी बार रेजर यूज किया फिर भी आई हाँ ये तो दिख रहा है क्योंकि ग्रोथ इतनी मेरे को लगता है ग्रोथ इसी महीने की हो रही है।
तो गाइज़, अगर आप अपने अनवांटेड हेयर्स को रिमूव करवाना चाहते हैं तो आप वैक्सिंग की साइड जाएँ।
अब क्या चल रहा है? नवंबर से फरवरी लगा लो।
अगर आपको पेन बर्दाश्त नहीं है तो ऐसे में आप रेज़र का यूज़ कर सकते हैं, पर रेज़र का यूज़ करने से देखिए कितनी हैवी ग्रोथ हो गई है इनकी, और यह हेयर जो होते हैं काफ़ी चुभते भी है क्योंकि रेज़र यूज़ करने के बाद हेयर काफ़ी हार्ड आते हैं। तो ऐसे में आपकी चॉइस है कि आप क्या करवाना चाहें। और गाइज़, अगर इतनी हैवी ग्रोथ है तो आप rica wax यूज़ करें। rica wax का यूज़ करवाने से आपकी हेयर ग्रोथ धीरे धीरे काफ़ी कम होती जाएगी और हेयर काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ भी आएंगे। तो।
गाइज़ इनके ऑलमोस्ट सभी हेयर रिमूव हो गए हैं, पर कुछ हेयर्स रह गए हैं और क्लाइंट को काफ़ी स्वेटिंग भी आ गई थी, तो इसलिए हमने स्किन को फिर से क्लीन किया है।
रह गए
क्लीन करने के बाद वेट टिश्यू पेपर से भी क्लीन कर दिया है, टावल ड्राई किया है, देन यूज़ किया है फिर से telcom powder का, क्योंकि अब समर सीज़न स्टार्ट हो गया है तो ऐसे में किसी को स्वेटिंग ज़्यादा आती है।
नहीं करवानी जब ज़रूरत पड़ेगी अपने आप करवा लोगे।
अब हम wax की फिर से एप्लीकेशन करेंगे, क्योंकि हम यूज़ कर रहे हैं simple aloe vera wax.
अब तो ज़्यादा हिम्मत ना लड़कियों में और औरतों में लगती है। और वो भी तैयार होने
Aloe vera wax से कई बार क्या होता है, हार्ड हेयर एक ही बार में रिमूव नहीं होते, तो wax की रीएप्लीकेशन करनी पड़ती है। तो ऐसे में आपने घबराना नहीं कि हेयर रिमूव नहीं हुए तो आप इसकी रीएप्लीकेशन कर लें।
लड़के तो
पर अगर आप rica wax यूज़ कर रहे हैं तो आपने ध्यान देना है केवल वहीं पर wax लगाएंगे जहाँ पर एक आधा हेयर है, सारे में wax की रीएप्लीकेशन नहीं करेंगे, अदरवाइज़ क्लाइंट की स्किन पील हो सकती है।
क्लीन करके।
प्रॉपर तरीके से मेरे क्लाइंट के सारे के सारे हेयर रिमूव हो गए हैं। उसके बाद हमने स्किन को अच्छे से क्लीन किया है, क्योंकि यह एक हनी बेस्ड wax है तो क्लाइंट की स्किन में काफ़ी चिपचिपाहट होती है इस wax को यूज़ करने के बाद।
एक एक निकल गया।
अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। और उसके बाद आपने यूज़ करना है आफ्टर waxing जेल का। आफ्टर waxing जेल से क्या होता है, क्लाइंट की स्किन में बाद में इरिटेशन, दाने, इचिंग वगैरह कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। यह एक एंटीसेप्टिक की तरह काम करता है। अगर आपके पास आफ्टर waxing जेल नहीं है तो आप सेवलॉन या डेटोल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर उससे इचिंग होती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.